टेलीफोन घनघनाता है। एक लंबा चौड़ा मूछ वाला शख्स टेलीफोन उठाता है तो सामने से आवाज़ आती है, जी अटल बिहारी वाजपेयी से बात हो सकती है क्या? वो शख्स उत्तर देता है, जी मैं वाजपेयी जी नहीं, उनका सहायक शिव कुमार बोल रहा हूँ। रात गहरी हो चुकी है, वाजपेयी जी सो चुके हैं। बताइए। सामने से आवाज़ आती है, मैं प्रधानमंत्री आवास से बोल रहा हूँ, वाजपेयी जी को अतिशीघ्र जगाइए, उन्हें सूचना दीजिए, प्रधानमंत्री को उन्हें अति आवश्यक संदेश देना है, जल्दी करिए। शिव कुमार जी तत्काल टेलीफोन का रिसीवर पटकते हैं, सीधा वाजपेयी के पास जाते हैं, वाजपेयी को उठाते हैं, वाजपेयी उठकर तत्काल आते हैं, रिसीवर उठाते हैं तो रिसीवर के उस पार दूसरे रिसीवर को अपने कान में लगाए देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी लाइन पर थी। इंदिरा ने वाजपेयी से कहा, वाजपेयी जी, रात में उठाने के लिए, आपकी नींद में खलल डालने के लिए खेद व्यक्त करती हूँ, मगर राष्ट्र को आपकी आवश्यकता है, मुझे आपकी ज़रूरत है, इसीलिए आप तत्काल ग्वालियर से दिल्ली के लिए रवाना हो जाइए और जल्द से जल्द मुझसे मुलाकात करिए। वाजपेयी ने इंदिरा को जवाब देते हुए कहा, मगर मैडम मैं अभी कैसे निकल सकता हूँ, अभी ना कोई ट्रेन है ना कोई बस है, फ्लाइट का भी कोई इंतजाम नहीं है, तो कल सुबह तक का इंतजार तो करना ही करना पड़ेगा। सुबह होते ही सूरज की पहली किरण के साथ मैं आगरे के लिए निकल जाऊंगा, फिर आगरे से दिल्ली आ जाऊंगा। मगर इंदिरा ने तत्काल वाजपेयी से कहा, मैं आपको दो मिनट में कॉल करती हूं। इसके बाद दो मिनट तक अटल बिहारी वाजपेयी टेलीफोन के पास खड़े रहते हैं। दो मिनट के बाद वापस दिल्ली से टेलीफोन आता है, जहां वाजपेयी को सूचित किया जाता है, आप तैयार रहें, 20 मिनट के अंदर आपके घर के सामने सेना का ट्रक खड़ा होगा, ट्रक में सवार हो जाइए और सेना के जवानों के साथ प्रधानमंत्री आवास पर जल्द से जल्द इंदिरा गांधी जी से मुलाकात कीजिए। रात तीसरे पहर में जा रही थी और ग्वालियर के भीतर अटल बिहारी वाजपेयी विजया राजे सिंधिया को सूचित करते हुए सेना के ट्रक में सवार होकर दिल्ली के लिए रवाना हो रहे थे। देश 1971 के युद्ध के मुहाने पर खड़ा था, देश के हालात तनावपूर्ण थे और ऐसे में नेता विपक्ष और देश के सत्ताधारी दल की मुखिया का यह मिलन कुछ नई सुगबुगाहटों के साथ हिंदुस्तान के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलने वाला था। देश के मीडिया तंत्र की निगाहें जब तक इस मुलाकात पर पहुंचती, तब तक भोर की पहली किरण के साथ प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के आवास पर अटल बिहारी वाजपेयी की दस्तक हो चुकी थी। प्रधानमंत्री इंदिरा और अटल बिहारी वाजपेयी के बीच एक गोपनीय मुलाकात होती है। बंद दरवाजों के बीच इस मुलाकात में इंदिरा अटल के समक्ष अपना मंतव्य प्रकट करती हैं। इंदिरा अटल से बताती हैं कि किस तरह उन्हें रॉ चीफ रामेश्वर नाथ काओ और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ चीफ के रुस्तम जी के द्वारा एक खाका, एक मास्टर प्लान समझाया गया है, जिस मास्टर प्लान को अंजाम तक पहुँचाने के लिए हो सकता हो उन्हें भविष्य में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की आवश्यकता पड़े। इसीलिए मैंने आपको बुलाया है, क्योंकि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से मेरा कोई वास्ता तो है नहीं, कोई संपर्क है नहीं, तो मैं किस तरह संपर्क करूँ? क्या यह संभव हो सकता है कि आप मेरी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघचालक गुरु गोलवलकर से बात कराएँ? वाजपेयी इंदिरा को जवाब देते हैं, कृपया अपना मंतव्य मुझे और अधिक स्पष्ट शब्दों में बयां करें कि आप राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की भूमिका किस रूप में चाहती हैं, जिससे मैं गुरु गोलवलकर को सही तरीके से आपकी बात समझा सकूँ, जिससे आप दोनों के संवाद में सुगमता आ सके। इसके बाद इंदिरा ने वाजपेयी को समूचा खाका समझाया कि दरअसल रॉ और बीएसएफ ने मिलकर एक मास्टर प्लान बनाया है कि तब के पूर्वी पाकिस्तान यानी आज के बांग्लादेश की सीमा से लगने वाले इलाकों में तब के पूर्वी पाकिस्तान के भीतर पश्चिमी पाकिस्तान यानी आज के पाकिस्तान की जातियों के खिलाफ बगावत का परचम बुलंद कर रहे युवाओं को भारत की सीमा के भीतर दाखिल कराया जाएगा, उन्हें शरणार्थी कैंपों में रखा जाएगा और आवश्यक सैन्य ट्रेनिंग उपलब्ध करा के वापस बतौर मुक्ति वाहिनी के सदस्य के तौर पे सीमा के उस पार भेजा जाएगा, जिससे वो वहाँ रहकर अपना संघर्ष भी जारी रख सकें। और जब भारतीय फौजें उनकी मदद को आगे आकर पूर्वी पाकिस्तान की सीमा के भीतर अपना परचम बुलंद करेंगी तो वो वहाँ भारतीय फौजों की एक सहायक टुकड़ी के तौर पे काम भी करेंगे। मगर उसके लिए सबसे पहले आवश्यक थी इतनी भारी तादाद में आने वाली शरणार्थियों की भीड़ को समुचित ढंग से अलग-अलग हिस्सों में बांटना कि किनकी ट्रेनिंग करानी है, किनकी ट्रेनिंग नहीं करानी है, और फिर ट्रेनिंग कराने वाले सदस्यों के बीच समुचित व्यवस्था बनाए रखना, जिसके लिए कार्यकर्ताओं की एक लंबी कतार चाहिए होगी, क्योंकि सेना तो दूसरे मोर्चों पर युद्ध में व्यस्त होगी। सेना ये तमाम काम नहीं कर सकती है कि उन्हें समुचित तरीके से व्यवस्थित करे, कहां कौन सो रहा है, कहां किस तरीके से बैठने की व्यवस्था की जाए, किस तरह से टेंट लगाए जाएं। यह व्यवस्था किसी सामाजिक संगठन को करनी पड़ेगी और इस तरह के सामाजिक कार्यों को अंजाम तक पहुंचाने में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को महारत है। इसीलिए इंदिरा चाह रही हैं गुरुजी गोलवलकर से बात करना। अटल बिहारी वाजपेयी को इंदिरा का मंतव्य समझा चुका था, जिसके बाद वाजपेयी तत्काल प्रधानमंत्री आवास से बाहर निकल दिल्ली के पालम हवाई अड्डे पर पहुँच नागपुर की फ्लाइट पकड़ते हैं। फ्लाइट चंद घड़ी के भीतर भीतर नागपुर की हवाई पट्टी पर उतरती है, जिसके बाद वाजपेयी तत्काल केशव भवन के भीतर गुरुजी गोलवलकर से मुलाकात करते हैं। गुरु गोलवलकर से मुलाकात कर वाजपेयी उन्हें देश के हालातों से परिचित कराते हैं, इंदिरा की मनस्थिति से परिचित कराते हैं, इंदिरा के मंतव्य से परिचित कराते हैं और फिर गुरुजी गोलवलकर से इंदिरा की बात कराने के लिए प्रधानमंत्री आवास पर हॉटलाइन से संपर्क साधते हैं, जिसके बाद गुरुजी गोलवलकर और इंदिरा गांधी के बीच तकरीबन 10 से 15 मिनटों की एक लंबी बातचीत होती है। फिर इस वार्तालाप के अंत में गोलवलकर ने इंदिरा को आश्वस्त करते हुए एक पंक्ति का उद्घोष किया, जो उद्घोष अपने आप में हिंदुस्तान की सियासत का ना भूल सकने वाला अध्याय बन गया। गोलवलकर ने इंदिरा से कहा, आप चिंता ना करें, आप दुर्गा हैं, दुर्गा दैत्यों का संहार करती है, दैत्यों का संहार करने के लिए आगे बढ़ें, समूचा राष्ट्र आपके पीछे आपकी शक्ति बनकर खड़ा है, हम आपके पीछे पूरी ताकत के साथ खड़े हैं, जाइए। दरअसल यह समूचा वाकया मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल गौर अटल बिहारी वाजपेयी की स्मृतियों को ताजा करते हुए सुना रहे थे।